क्या दोस्तों फुल लोड पोर्ट वाला सीन कर रहे हो? लो भाई R X double six double zero in my hands हटाओ डब्बा सबसे पहले। ये देखो यार, ये graphics card के काफ़ी उम्मीदवार थे। मतलब यार लोग रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट मैंने सोचा लाया जाए। देखो आर एक्स सीरीज़ के हमने मोस्टली ज़्यादातर graphics card खोल रखे हैं, डब्बे उछाल रखे देखा है, सबसे बेस्ट मेरे को भाई आर एक्स फाइव एट्टी लगता है। मज़ेदार graphics card है, दस हज़ार में एट जीबी वी रैम तो वो सब चीज़ें मिलती है। अब ये भी कुछ वैसा ही है दोस्तों मतलब अगेन ये आठ जीबी वी रैम के साथ आता है। साथ ही साथ graphics card की आप प्राइसिंग देखोगे ना, अठारह से बीस हज़ार के आसपास रहती है। अब मज़े की चीज़ क्या है अमेज़न से भी आप परचेज कर सकते हो। और हाँ ये मैं ब्रांड वाले बता रहा हूँ, इतने इसी प्राइस में। graphics card इंसेन है भाई गेमिंग वेमिंग 1080p के लिए एक Perfect GPU आप बोल सकते हो। मज़ेदार गेमिंग आज एफपीएस वेफपीएस ऐसे चेक मारेंगे, आप लोग भागोगे, गिरोगे, क्या हो रहा है ये सब। तो graphics card तो है इनसे पावर देखते हैं लेट्स गो ठीक है दोस्तों अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। वैसे सही में भाई इसकी काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी और कमेंट कर दिया करो, कुछ भी तगड़ा चाहिए। अब ये R X six six double zero है और जैसा आप लोग जानते हो इसकी प्राइस अगर अभी राइट नो मार्केट में देखोगे तो हर हर कंपनी के अलग अलग प्राइस है, पर बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार के बीच में चलता है। और मोस्टली यार इक्कीस हज़ार ट्वेंटी टू थाउज़ेंड में आराम से आप लपेट सकते हो। graphics card तोड़ है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखो तो बॉक्स पे अपना गीगाबाइट का हमने लिया और साथ में ये ईगल इसका pc build भी लाते हैं। अच्छा यहाँ पे आप देखो तो ये ten eighty P full H D gaming के लिए बन रखा है। साथ में एट जीबी आपको मिलती है और PCI E four point zero express slot support करता है तो फुल पावर बाकी देखो टेन एटी पी से अबव भी गेमिंग कर सकते हो बट फिर भी यार इतना फन नहीं आएगा। टेन एटी पी की पार्टिकुलरली तबाही तबाही बिल्कुल बोल सकते हो। बाकी इधर तो अपना आ ही जाता है A M D R D N A two architecture ये वाला अपना चल रहा है इसके अंदर, ठीक है। लेटेस्ट से एक कम है ये आप समझ लो, और पीछे को भी कुछ कुछ चीजें दे रखी है, लाइक ये सब होता है ना हीट वेट सिंक विंक वाले, तो ये तीन फैन वाला है इसलिए ये थोड़ा सा महँगा होगा, बट आप दो फैन भी ले सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत थोड़ी है यार। अब ये हमने यहाँ पे ओपन कर दिया, थोड़ा मरियल सा डब्बा है, क्या बताएं आपको यार। ये हमने खोल दिया और ये हमारे पास डायरेक्टली आ गया गीगाबाइट की तरफ से। graphics card की अनबॉक्सिंग में ऐसा ज़्यादा कुछ होता नहीं। ओ हाँ ये आया ना मेन, ये अपना आ गया graphics card, ये कुछ टेम्पल पैम्पलेट, और ये आ गया हमारे पास है, और ये है भाई कुछ इसका ओवरव्यू टाइप आप लुक बोल सकते हो, ईगल पूरा। वैसे आप दो फैन वाला भी लोगे ना दोस्तों तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तीन फैन वाला है। बाकी पावर भी ज़्यादा नहीं लगेगी, एक वाली स्लॉट चल जाए, पीछे से थोड़ा अच्छा दे रखा है, यही सबके थोड़े पैसे बढ़ जाते हैं और कुछ नहीं है। बाकी ये कुछ दोस्तों सीन था graphics card. अगेन यार इंसेन graphics card के अनबॉक्सिंग में ज़्यादा कुछ होता नहीं है। ये अपना आ गया, तीन फैन वाला लिया, आप चाहो तो दो फैन वाला मेरे हिसाब से सही रहेगा आप सबके लिए। बाकी graphics card तो है ही है, ठीक है, देखने में तो फर्स्ट क्लास है ही। अच्छा पोर्ट्स की बात बता देता हूँ, तो यहाँ पे अगर आप देखो यू नोटिस here, तो यहाँ पे अपने को भाई एक दो एच डी एम आई पोर्ट और दो डिस्प्ले पोर्ट मिल जाते हैं। मतलब टोटल आप इसके अंदर भाई चार डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हो, चारों मतलब दो एच डी एम आई दो डिस्प्ले पोर्ट से। और ये अगर आप यार वो सब माइनिंग वाइनिंग करते हो ना, उस कम काम के लिए भी ठीक है, माइनिंग नहीं ट्रेडिंग, ट्रेडिंग वाले कामों के लिए बहुत बढ़िया है। बाकी बजट रेंज टेन एटी पी के लिए ऑसम है। बाकी आओ बेंच बेंच मार्क करे थोड़ा। ये कुछ दोस्तों अनबॉक्सिंग सीन था graphics card का। ठीक है यार, तीन फैन वाला ना लेके आप दो फैन भी ले सकते हो, थोड़ा बजट कम रहेगा। तीन में क्या कूलिंग तगड़ी हो जाती है, तो इस कारण है। अब देखो जैसा मैंने आपको इनबॉक्स भी ये सब चीजें दिखाई, पीसीआई फोर पॉइंट जीरो ये सपोर्ट करता है, तो इसको फुल फंक्शनलिंग करने के लिए यार मैंने प्रोसेसर भी ऐसे ही उठाया ताबड़तोड़। तो हमने यहाँ पे आई फाइव का ट्वेल्थ जनरेशन लिया है, ट्वेल्व फोर हंड्रेड है, शायद ग्यारह बारह हजार के आसपास ये प्रोसेसर आ जाता है, और ये पीसीआई फोर पॉइंट जीरो को सपोर्ट करता है। मदरबोर्ड भी हमने उसलिए ऐसा ही चुना है भाई, सोनिक वाईफाई करके है, B seven sixty M P G Sonic WiFi करके। अब इतना महँगा मदरबोर्ड ही मदरबोर्ड ही तीस हज़ार का सही बताऊँ तो इतने महँगे की भी ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल मदरबोर्ड भी लेना, बस हाँ देख लेना P C I four point zero अब देखो फोर पॉइंट ज़ीरो ना हो के अगर थ्री पॉइंट ज़ीरो है, आपके पास जो अभी प्रोसेसर है तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है बट हाँ फुल इफिशियंसी जो इसके graphic card की पावर है ना, वो फोर पॉइंट ज़ीरो पे निकलती है बट अभी के लिए आप चाहो तो थ्री पॉइंट पे भी लगा सकते हो। बैकवर्ड कॉम्पेटेबल तो है ही। तो हम लोग यहाँ पे यार thirty two G B D D R five वाली एकदम लेटेस्ट मक्खन मार के रैम यहाँ पे यूज़ करने वाले और ये अपना पूरा सिस्टम जो रहने वाला है अनबिलीवेबल मैचिंग मूचिंग करेगा और graphic card को यहाँ सिंपली हमने पेयर अप कर दिया है। अब गेम्स Benchmark करने से पहले भाई अगर मैं आपको सबसे पहले ये अपने जीपीयू और प्रोसेसर की बात करें तो ये आप Benchmark देख सकते हो प्रोसेसर का। ठीक ठाक है एवरेज स्कोर है आई फाइव ट्वेल्व ठीक है एवरेज है, मैं बोलूँगा अच्छा प्रोसेसर है, कर सकते हो इसके साथ पेयर बट ना और हाई एंड है तो वहाँ पे भी जा सकते हो, ठीक भी जीपीयू रहेगा। बाकी इसके अलावा यार Benchmark स्कोर देखो सबसे पहले आप यहाँ पे जीपीयू का तो ये हमने थ्री डी मार्क पे परफॉर्म किया है, ये टाइम स्पाई वाला तो आप लोग जानते ही हो, ये हमने बेसिकली जीपीयू टेस्ट होता है तो यहाँ पे एक स्कोर पता चल जाता है, ये स्कोर से आप कंपेयर में यूज़ कर सकते हो। एक नया टेस्ट भी मेरे को दिखा था, ये गेमिंग पीसीज के लिए ही होता है तो ये भी मैंने यहाँ पे परफॉर्म कर दिया और इसका स्कोर भी आपके सामने है। स्कोर वाइज तो देखो यार, सीधी बात है नंबर्स अलग चीज़ें डिफाइन करती है बट हाँ आप कंपेयर के लिए इनको यूज़ कर सकते हो, काफ़ी सही है यार। अब बात करते हैं गेम्स की। देखो एंड्रॉइड एंड्रॉइड गेम्स में नहीं चलाने वाला हूँ, क्योंकि हम यहाँ पे भाई साहब ताबड़तोड़ जीपीयू की बात कर रहे हैं, ये एंड्रॉइड गेम्स चलाने के लिए नहीं, ये पीसी गेम्स को भी धुआंधार एफपीएस में चलाने के लिए बना है। तो स्टार्टिंग करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे मैंने जी टी ए फाइव चला दी और यहाँ पे आप देखो मक्खन मार के भाई इसको तो आप स्ट्रीमिंग रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। आराम से, कोई दिक्कत लग रही है क्या? भाई क्या परफेक्ट यहाँ पे वर्क कर रही है। G T A five full on 140 130 के आसपास एफपीएस आ रहे हैं। और मैं आपको सही बताऊँ तो आरटीएक्स पे भी ना कुछ इसी रेंज के आसपास रहते हैं। समझ रहे हो? और आरटीएक्स को टक्कर दे रहा है इस प्राइस में रह के। अच्छा है मतलब जीपीयू ठीक ठाक आप बोल सकते हो। हाँ आरटीएक्स के यार अलग फन है, उसमें तो रे ट्रेसिंग ये सब चीज़ें भी हो जाती है डीएलएसएस सपोर्ट आ जाता है। इसके अंदर ये एफएसआर मिलता है, वो गेम्स पे है, पर एफएसआर का भी ओल्ड मॉडल अपने पास है अभी। भाई जीटीए फाइव तो देख सकते हो 140 130 एफपीएस के अलावा बहुत बढ़िया चल रही है भाई, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अब एफएसआर टेस्ट करना था तो मैंने एक बहुत हाई एंड गेम उठा लिया, आप ट्रिपल ए उठा बोल सकते हो इसको होराइजन फॉरबिडन वेस्ट अब इसका नाम तो चलता है। भाई ये क्या पागलपंती वाली गेम है मतलब इतने गलत एफपी इसके ग्राफिक्स है ना अच्छे अच्छे जीपीयू को मार चाटे मार चाटे लिटा के मार रहे हैं, वैसे वाला सिस्टम है भाई। मतलब हाँ बहुत ही ज़्यादा या देख ही सकते हो भाई, ये ये जो जीपीयू जी टी फाइव में क्या एफपीएस दे रहा था और यहाँ देख सकते हो तीस के आसपास हम लोग पहुँच गए अगेन ये ग्राफिक्स इंसेन गेम है और हम ये सारी गेम्स भाई ten eighty at very high settings test कर रहे हैं। ये चीज़ माइंड में रखना, हर एक Setting मैंने अल्ट्रा पे ये सब चीज़ें कर दी है। तो इस कारण अच्छे से लग गई है इसकी टेन एटी में और भाई होराइजन फॉरबिडन वेस्ट ये गेम है हैवी है। आरटीएक्स टाइप के graphic card की भी अच्छी खासी लग जाती है तो ये ठीक है एवरेज मैं बोलूँगा एवरेज आपको यही एफपीएस मिल पाएँगे। इवन एफएसआर को बंद करने के बाद ना गेम में थोड़ी क्वालिटी और अच्छी आ जाती है, क्योंकि एफएसआर यार ये सब तो जानते हो एआई जनरेशन पे फ्रेम जनरेट करते हैं तो उसके कंपैरेटिवली ऐसे नॉर्मल खेलोगे तो ज़्यादा फन आएगा आपको। आगे नेक्स्ट एक और ट्रिपल ए टाइटल मैंने गेम उठा ली, मेरी पसंदीदा रह चुकी है भाई साइबर पंक साइबर पंक टू काफ़ी सही ये भी चल रही थी। अब साइबर पंक भी एक हैवी लोडेड गेम में आती है और यहाँ पे भी आप एफपीएस देख सकते हो। अगेन मैंने ten eighty at very high setting से इसको चलाया और यहाँ पे सत्तर के आसपास एफपीएस आ रहे हैं और ये समझ भी आता है भाई इतने ही आएँगे।
वो भी क्योंकि हमने यहाँ पे सेटिंग्स भी तो यार 1080p की अल्ट्रा वाली कर दी है। एक तो साइबर पंक में भाई सेटिंग्स भी ऐसे इंसेन है, पता नहीं क्या क्या इंसेन अल्फा पता नहीं ऐसे ऐसे करके सेटिंग्स है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो 1080p में भी एकदम हाईएस्ट Setting भी इसकी ताबड़तोड़ है, फट फुट आ जाए पीसी वैसा वाला। और वहाँ पे यार सत्तर के आसपास एवरेज में बोलूँगा मतलब sixty F P S gaming ten eighty पे तो हो पा रही है अच्छी गेम्स की। बाकी नेक्स्ट मैंने कंट्रोल गेम टेस्ट करी और ये भी सत्तर के आसपास है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। कंट्रोल भी आप हैवी गेम में इनकी इसके ग्राफिक्स भी डिटेलिंग बहुत अच्छी है, तो उस हिसाब से आप देखो तो यहाँ पे भी अपने को सत्तर के आसपास मिल रहे हैं। ये सब आप बोल सकते हो, मैं जो भी गेम्स आपको अभी दिखा रहा हूँ ना, ये सब एकदम हाई एंड गेम्स है, बिल्कुल नाम चलता भी है और साथ में भाई पर्सनैलिटी भी इनकी बिलोंग करती है। नेक्स्ट गेम भी मैंने भाई लेटेस्ट ये असासन क्रीड्स की आई थी ना, मतलब अब तो थोड़ी सी ओल्ड हो गई है, वलहाला करके, तो यहाँ पे नब्बे नाइन्टी वन एफ पी एस के आसपास आ रहे हैं। और ये गेम के भी ग्राफिक्स आप देख सकते हो, क्या ही खतरनाक ही, मतलब क्या ही बोलूं मैं। बाकी दोस्तों ये जितनी गेम्स मैंने आपको यहाँ पे दिखाई है ना, सब चौकस, मतलब मारपीट एकदम टॉप लॉन्च गेम्स है। और अगेन इनमें इतने एफपीएस आ रहे हैं तो आपको अगर नॉर्मल गेम वैलोरेंट ये सब खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और नॉट जस्ट वैलोरेंट, आपके पास और भी कोई गेम्स हो उनके भी ऑप्शन, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कुछ यार इस जीपीयू का सीन था। अब मैं क्या बोलूंगा, देखो यार बीस हजार के आसपास की प्राइसिंग में ऐसा जीपीयू ठीक है, एवरेज है, मजेदार है, बट हाँ इसके इसको बस ये देख लेना प्रोसेसर के साथ आपका कोई बॉटल नेक वॉटल नेक ना कर जाए अगर ज्यादा ओल्ड प्रोसेसर यूज कर रहे हो। बाकी डिसेंट अगर बारह तेरह हजार के आसपास का आपका कोई प्रोसेसर रहेगा तो मेरे को नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होगी। बाकी graphics card की परफॉर्मेंस तो आपने देख ही लिया, अच्छा है। देखो आर एक्स सीरीज के मेरे को अभी तक जितने भी मैंने graphics card करे हैं ना, सारे ही बेहतरीन रहते हैं प्राइस टू परफॉर्मेंस के हिसाब से, और इनका प्राइस तो अभी कम ही चल रहा है, तो चेकआउट कर सकते हो। बाकी लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में graphics card का। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।